कि क्या हम दोनों होटल में जा सकते हैं क्या, क्या हम दोनों किस कर सकते हैं क्या, मतलब क्या हम दोनों वैसा वाला काम कर सकते हैं क्या। दोस्तों आज का जो वीडियो है ना वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और मैं आपको हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ दोस्तों आज का वीडियो पूरा देखें। मतलब आप ना अपने पाँच मिनट को निकाल कर इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में ना मैं मेरे ज़िंदगी का ऐसा एक किस्सा, ऐसा एक टॉपिक आप सभी को बताने जा रहा हूँ जो किस्सा ना मैंने आज तक किसी भी व्यक्ति को नहीं बताया था। दोस्तों क्या हुआ था, एक्चुअली तीन चार साल पहले ना मुझसे एक औरत ना सेट हुई थी और मैंने ना वो औरत सेट होने के बाद ना ऐसी कुछ गलतियां करी थी जिन गलतियों को करने की वजह से ना उसका और मेरा breakup हुआ था। मतलब वो औरत ना मुझे छोड़कर चली गई थी। तो दोस्तों वही गलतियां, वही मिस्टेक आज दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ। मतलब मुझे ऐसा नहीं लगता कि जैसा मेरे साथ हुआ था ना वैसा मेरे किसी भी भाई के साथ हो जाए। तो दोस्तों आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की इस वीडियो में ना मैं आपको ऐसी गलतियाँ बताने जा रहा हूँ जो गलतियाँ ना औरत पटने के बाद या फिर औरत अगर आपके साथ होगी तो आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है, क्योंकि अगर आपने मतलब इन मिस्टेक को किया ना तो जैसा मुझे एक औरत छोड़ के चली गई थी ना वैसे दोस्तों आपको भी अपनी प्यारी औरत, मतलब आप जिस औरत को पसंद करते हो वो औरत ना दोस्तों आपको छोड़कर जा सकती है। तो आज का वीडियो इतना इंपॉर्टेंट है कि दोस्तों मैं आपको बता नहीं सकता, तो इस वीडियो को पूरा देखें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस इम्पोर्टेंट वीडियो को। दोस्तों देखो, जो सबसे पहली गलती जो मैंने की थी ना, मतलब आज से तीन चार साल पहले जब मुझसे एक औरत सेट हुई थी ना, और तभी के ज़माने में ना मुझे कुछ भी नहीं पता था कि औरतों के साथ कैसे रहते हैं, औरतों को कैसे डील करते हैं, मतलब इसके बारे में ना मुझे कुछ भी नहीं पता था। और उसी समय ना मैंने एक ऐसी गलती करी थी जो बहुत बड़ी थी। तो दोस्तों वो जो गलती थी तो वो कौन सी थी कि औरत के ऊपर ना रिस्ट्रिक्शन डालना। जी हाँ दोस्तों, क्या बोला मैंने, औरत के ऊपर ना रिस्ट्रिक्शन डालना। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि ज़्यादातर पुरुषों को ना ऐसा लगता है कि जब कोई भी औरत हमसे पड़ जाती है ना तो वो औरत ना हमारी पर्सनल प्रॉपर्टी है। मतलब हम ना उसको ऐसा बोलते हैं कि तुम ना ऐसे कपड़े मत पहनो, तुम ना उस व्यक्ति के साथ बात मत करो। मतलब मतलब हमको ऐसा लगता है कि ये औरत ना हमारी पर्सनल प्रॉपर्टी है और हम जो बोलेंगे वही चीज़ उस औरत को करनी पड़ेगी। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर कोई भी औरत अभी-अभी आपसे अगर सेट हुई है ना तो उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन बिल्कुल भी मत डालो, क्योंकि ऐसा करने से ना उस औरत को ऐसा लगता है कि ये पुरुष ना अभी मुझे ऐसा कर रहा है तो इसके बाद ये पुरुष मेरे साथ कैसे रहेगा, और वो औरत ना सीधा ब्रेकअप कर लेती है दोस्तों। मतलब औरत के ऊपर ना ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन मत डालो अगर वो औरत ना अभी अभी आपसे सेट हुई है। हाँ दोस्तों, अगर वो औरत ना आपसे पटने के बाद ना दो तीन साल हो चुके हैं और उसके बाद अगर आप ऐसा करते हो ना तो दोस्तों ऐसा ठीक होता है। पर अगर वो औरत ना अभी अभी आपसे पटी है ना तो ये गलती आप दोस्तों बिल्कुल भी मत करो, क्योंकि मैंने खुद करी है और इसके लिए दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ। उसके बाद दोस्तों जो दूसरे प्रकार की गलती है जो मैंने करी थी और दोस्तों कौन सी थी कि औरत पटने के बाद ना उसको डायरेक्टली वैसा वाला काम करने के लिए पूछना। जी हाँ दोस्तों, क्या बोला मैंने, उसको वैसा वाला काम करने के लिए पूछना। तो दोस्तों वैसा वाला काम मतलब आपको समझ में आया होगा कि मैं किस काम के बारे में बात कर रहा हूँ। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि बहुत सारे पुरुषों को ऐसा लगता है कि औरत जब हमसे पटती है ना तो हम ना उसको डायरेक्टली ऐसा पूछेंगे कि क्या हम दोनों होटल में जा सकते हैं क्या, क्या हम दोनों किस कर सकते हैं क्या, मतलब क्या हम दोनों वैसा वाला काम कर सकते हैं क्या। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये सबसे बड़ी गलती होती है दोस्तों, क्योंकि जब कोई भी औरत हमसे नई नई पट्टी है ना, मतलब हमसे पटने के बाद ना अगर उस मतलब उस औरत को ना कुछ दिन ही हुए हैं, तो दोस्तों ऐसे सिचुएशन में ना अगर आप उसको ऐसा पूछते हो ना कि क्या हम दोनों होटल में जा सकते हैं क्या, क्या हम दोनों किस कर सकते हैं क्या, तो उस औरत को ऐसा लगता है कि आप ना एकदम घटिया हो और आपने शायद इसलिए ही मेरे साथ रिलेशन बनाया है ताकि आपको ऐसा वाला काम करना है, और वो औरत ना आपको छोड़कर दोस्तों जा सकती है। तो दोस्तों मैं आपको मतलब आपके भाई होने के नाते मैं आपको बता रहा हूँ कि कोई भी औरत आपसे अगर नई नई पटी है तो उसको कभी भी वैसा वाला काम करने के लिए बिल्कुल भी मत पूछो, क्योंकि सबसे पहले आप उसका विश्वास जीतो, उसको ऐसा दिखाओ कि मैं तुम्हें कभी भी धोखा नहीं दूंगा, और आप अपना प्यार उसको दिखाओ कि मैं तुम्हारे ऊपर कितना प्यार करता हूँ। और ऐसा सब होने के बाद ना दोस्तों आप उसको मतलब ऐसा पूछ सकते हो, पर कभी भी जल्दबाजी में आप बिल्कुल भी उसको ऐसा मत पूछो कि क्या हम दोनों होटल में जा सकते हैं क्या, क्या हम दोनों ऐसा वाला काम कर सकते हैं क्या, क्योंकि दोस्तों मैंने ऐसा खुद किया है और इसके लिए दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ, तो इसको आप दोस्तों ध्यान में रखें। और उसके बाद दोस्तों जो तीसरे प्रकार की गलती है जो मैंने खुद करी है और दोस्तों कौन सी है कि औरत पटने के बाद ना हम लोग मतलब ऐसा समझते हैं कि हम लोग ना अभी राजा है और सामने वाली औरत ना मतलब जो औरत है तो वो नौकरानी है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि हम लोग ना औरत पटने के बाद ना उसके साथ झगड़ा करते हैं, मतलब अगर कुछ भी हुआ ना तो हम लोग ऐसा समझते हैं कि तूने ऐसा क्यों किया, मतलब हम लोग ना खुद को मतलब ज़्यादा बड़ा समझते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर कोई भी औरत आपसे अभी-अभी सेट हुई है ना तो उसके साथ कभी भी झगड़ा मत करो। अगर झगड़ा हो रहा है ना तब भी आप खुद जाकर उसको सॉरी बोलो, पर पहले झगड़ा मत करो, क्योंकि अभी आपका जो रिलेशन है ना दोस्तों वो नया है और इस कंडीशन में अगर आप उसके साथ झगड़ा करोगे ना दोस्तों तो जो आपका रिलेशन बना है ना वो दोस्तों टूट सकता है। तो सबसे पहले अपना जो रिलेशन है ना उसको सबसे पहले मजबूत करो और उसके बाद दोस्तों आप झगड़ा कर सकते हो। अगर आपका रिलेशन दोस्तों नया नया है ना तो ऐसे सिचुएशन में अगर आप उसके साथ झगड़ा करोगे ना तो मैं गारंटी लेकर बोल सकता हूँ कि वो औरत ना दोस्तों आपको छोड़कर भी जा सकती है, क्योंकि दोस्तों मैंने खुद ऐसी गलती करी है और इसके लिए दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ। बाकी दोस्तों आपकी इच्छा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में जो मैंने आपको तीन प्रकार की गलतियां बताई ना, तो उनको कभी भी मत करना, क्योंकि जो औरत आपसे पटी है ना वो भी दोस्तों आपको छोड़कर जा सकती है अगर आपने इन गलतियों को किया तो। दोस्तों तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। खुश रहिए और हैप्पी रहिए। Love you so much all of you.